कर लेते हैं एक बड़ी खबर की ओर। मिशन दो हज़ार चौबीस को लेकर के पंचकूला में बीजेपी की आज बड़ी बैठक। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, एक बिग बैठक बीजेपी की। सीएम मनोहर लाल और प्रदेश प्रभारी विप्लव देव का इंतजार फिलहाल किया जा रहा है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नायब सैनी बैठक में पहुंच चुके हैं, मौजूद हैं और कई सांसद, मंत्री, विधायक और पदाधिकारी भी इस बैठक में मौजूद हैं। ये तस्वीरें आप देखिए, पंचकूला की ये तस्वीरें जहां पर तमाम जो नेतागण हैं हरियाणा बीजेपी के वो पहुंचे हुए हैं। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नायब सैनी भी पहुंचे हुए हैं, लेकिन फिलहाल इंतजार बीजेपी के प्रदेश प्रभारी और मुख्यमंत्री मनोहर लाल का यहां पर किया जा रहा है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मिशन दो हज़ार चौबीस को लेकर के ये एक बड़ी बैठक हरियाणा बीजेपी की और बीजेपी के तमाम विधायक, सांसद, मंत्री, पदाधिकारी, प्रदेश स्तरीय पदाधिकारी वो भी यहां पर पहुंचे हुए हैं। प्रदेश अध्यक्ष यहां पर पहुंचे हुए हैं। गुलशन ग्रोवर हमारे विशेष संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं अधिक जानकारी के साथ। गुलशन, क्या कुछ ताजा जानकारी फिलहाल इस बैठक को लेकर?
देखिए, बैठक शुरू हो चुकी है हितेंद्र, लगभग आधा घंटा हो गया है बैठक चल रही है इस समय और मुख्यमंत्री मनोहर लाल के बैठक में पहुंचने का इंतजार है और साथ में प्रदेश प्रभारी विप्लव देव भी अभी बैठक में नहीं पहुंचे हैं। इसके अलावा इस बैठक में मंत्री मौजूद हैं, विधायक मौजूद हैं, सांसद मौजूद हैं, जिले के जो जिला अध्यक्ष है वो मौजूद हैं, जिले के प्रभारी मौजूद हैं। हालांकि अगर सांसदों की बात करें तो जो मौजूदा सांसद में गुरुग्राम से सांसद राव इंद्रजीत सिंह इस बैठक में नहीं पहुंचे हैं। इसके अलावा भिवानी महेंद्रगढ़ से जो सांसद है चौधरी धर्मवीर सिंह वो इस बैठक में नहीं पहुंचे हैं। इसके अलावा सभी जो सांसद है हरियाणा के और आठ सात वो इस बैठक में मौजूद है। और मंत्रियों की बात करें तो मंत्री की में कमल गुप्ता जो है इस बैठक में अभी नहीं पहुंचे हैं, क्योंकि वो मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ इस समय हरियाणा निवास में उनकी बैठक चल रही है और कुछ ही देर में मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पहुंचने का इंतजार है। आप पीछे तस्वीरें देख सकते हैं। इस समय पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस का ये नजारा है जहां पर अंदर जो है इस समय बैठक चल रही है। लगभग काफी समय जो है हो गया है और जो विकसित भारत संकल्प यात्रा है उसको लेकर के इस बैठक का मुख्य आयोजन जो है आ, किया गया है, जिसमें आज सभी की ड्यूटी लगाई जा सकती है, क्योंकि जो विकसित भारत संकल्प यात्रा है अब वो हरियाणा में शुरू होने जा रही है, जो कि पचास दिन तक ये यात्रा चलेगी। हर दिन सौ कार्यक्रम होंगे। तो जो सौ कार्यक्रमों की जो रूपरेखा है, किस विधायक की ड्यूटी लगानी है, किस मंत्री की ड्यूटी लगानी है, किस सांसद की ड्यूटी लगानी है, आज हो सकता है कि इस बैठक में कोई ना कोई ड्यूटी जो है यहाँ पर लगाई जा सकती है। मेरे साथ संजय आहूजा हैं, हम उनसे जान लेते हैं। संजय जी, आज की बैठक कितनी अहम और कितनी देर में मुख्यमंत्री मनोहर लाल पहुंचने वाले हैं?
देखिए, आज की जो बैठक है हमारे लिए तो वैसे हर एक बैठक ही महत्वपूर्ण रहती है। निश्चित तौर पर जो अभी आपने बताया कि ये हरियाणा में शुरू हो रही है, पूरे देश में ये बैठकें का दौर जो है शुरू हो रहा है और विकसित भारत यात्रा जो ये शुरू होने जा रही है, इसमें सभी कार्यकर्ता जो है इसमें लगेंगे। मुख्य तौर पर आपने भी बताया जो प्रदेश के मंत्रीगण हैं या सांसद हैं, उनकी मुख्य रूप से जिम्मेवारी रहने वाली है और जल्दी ही हमारे बीच में मुख्यमंत्री जी पधारने वाले हैं।
पहली बार प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में ये बैठक हो रही है। इस बैठक में और एजेंडे क्या क्या रहने वाले हैं? विकसित भारत संकल्प यात्रा तो रहने वाली है, मिशन दो हज़ार चौबीस को लेकर के भी क्या क्या रणनीति तैयार होगी?
निश्चित तौर पर मैंने आपको बताया कि हमारी जब भी बैठक होती है तो उसमें चुनाव की दृष्टि से हम विषय जरूर लेते हैं। तो अब चुनाव जो दो हज़ार चौबीस का है हमारे सिर पर है, तो इस पर भी कुछ ना कुछ निर्णय जरूर लिए जाएंगे।
देखिए, सांसद धर्मवीर सिंह पहुंच चुके हैं, भिवानी महेंद्रगढ़ से सांसद जो कि अभी अभी पहुंचे हैं, और गुरुग्राम से जो सांसद है वो राव इंद्रजीत सिंह, वो फिलहाल नहीं पहुंचे हैं। हालांकि और अन्य सभी मंत्रीगण, सांसद, विधायक, जिला अध्यक्ष, जिला प्रभारी इस बैठक में मौजूद है। संजय जी, एक बात और बताइए कि जो ये बैठक चल रही है, पहले भी इस बैठकों का इन बैठकों का दौर होता रहा है पूर्व प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ के नेतृत्व में, लेकिन जो संगठन और सरकार के बीच में जो पहले तालमेल की कमी देखी जाती थी, क्या अब वो स्पष्ट रूप से नहीं दिखेगी? आज ये मैसेज हरियाणा की जनता को जाने वाला है।
देखिए, ये बिल्कुल गलत है कि सरकार और संगठन में समन्वय नहीं था। हमारी अध्यक्षीय प्रणाली है, तो संगठन जो है वो उससे सरकार बनती है, तो दोनों में समन्वय था। ये मिथ्या है कि लोगों ने ये ऐसी एक बात फैला रखी थी कि अध्यक्ष जी और सी एम साहब की नहीं बनती, ये बिल्कुल गलत है। तो संगठन जो हमारे निश्चित रूप से ऐसे ही चलता रहा है और ऐसे ही चलता रहेगा।
क्या क्या मुख्य और एजेंडे रहने वाले हैं आज की बैठक?
बस फिलहाल तो वही है, विकसित भारत प्रदेश यात्रा जो संकल्प यात्रा है उसके निमित्त है, और आगे जो आगामी जो हमारे कार्यक्रम है उसके निमित्त ये बैठक रहने वाली है।
क्या इस बार कोई चुनौती भी देखते हैं आप दो हज़ार चौबीस में?
देखिए, चुनाव में चुनौती तो होती है, लेकिन जिस हिसाब से हमारे देश के प्रधानमंत्री जी और प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने जो कार्य किए हैं, मुझे लगता है वो चुनौती से हम पार पाएंगे।
देखिए हितेंद्र, जो इस बैठक का मुख्य उद्देश्य है वो विकसित भारत संकल्प यात्रा जो अब हरियाणा में निकलने वाली है। हालांकि वो पूरे देश भर में चल रही है। केंद्र सरकार की तरफ से ये कहा गया है कि हर राज्य में विकसित भारत संकल्प यात्रा का आयोजन किया जाए और अब हरियाणा में पचास दिन ये यात्रा चलेगी। हर दिन सौ कार्यक्रम होंगे। लगभग हम कहें कि पाँच हजार से सात हजार कार्यक्रम जो है ये पूरे हरियाणा में होने वाले हैं। और जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, प्रदेश सरकार की योजनाएं हैं, वो जनता तक कैसे पहुंचे, जन जन तक उनको कैसे पहुंचाया जाए, इसके लिए इस योजना इस इस यात्रा की शुरुआत की गई है। तो ऐसे में ये यात्रा भी काफी अहम महत्वपूर्ण मानी जा रही है।
हम्म
मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पहुंचने का इंतजार है, कुछ ही देर में मुख्यमंत्री यहां पहुंच जाएंगे और उसके बाद
क्या बताया जा रहा है गुलशन, कितनी देर में और मुख्यमंत्री मनोहर लाल यहां पर पहुंचेंगे और प्रभारी के बारे में क्या कुछ जानकारी, वो कितनी देर में पहुंच सकते हैं?
देखिए, एक बजे का समय था मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पहुंचने का कि एक बजे मुख्यमंत्री मनोहर लाल पहुंचेंगे, लेकिन अब कहा जा रहा है कि कुछ ही देर में वो पहुंच सकते हैं, क्योंकि इस बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी आयोजन किया गया है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी के साथ साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी मौजूद रहने वाले हैं। और इस जो बैठक में क्या कुछ आगे के लिए रणनीति तैयार की गई है उसके बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। विकसित भारत जो संकल्प यात्रा है उसमें किन किन लोगों की ड्यूटी लगाई गई है, किन नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है, इसके बारे में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया जाएगा। तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल स्वयं प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद रहने वाले हैं, जो कि डेढ़ बजे का समय प्रेस कॉन्फ्रेंस का दिया जा गया है। लेकिन पहले मुख्यमंत्री जब इस बैठक में आएंगे तो बैठक में जो आगे की रणनीति है उस पर यहाँ चर्चा होगी। तो कहा जा सकता है कि दो या ढाई बजे के आसपास जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकती है, क्योंकि मुख्यमंत्री जब उस बैठक में पहुंचेंगे तो आधा से एक घंटा वो भी उस बैठक में रहेंगे और जो विधायक हैं, मंत्री हैं, सांसद हैं, जिला अध्यक्ष हैं, उनसे भी फीडबैक लिया जाएगा, उनसे भी रिपोर्ट ली जाएगी कि उनके विधानसभा में या उनकी लोकसभा में या उनके जिलों में क्या क्या कुछ चल रहा है, क्योंकि इसलिए ये बैठक बुलाई गई है। उनसे भी रिपोर्ट ली जाएगी कि सरकार की जो खामियां हैं उनके बारे में भी जानकारी दी दी जाए और जो सरकार की उपलब्धियां हैं वो जो जन जन तक पहुंच रहे पहुंचा रहे हैं उनकी भी जानकारी दी जाए। तो इस बैठक में पूरा ब्यौरा लिया जाएगा। तो प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में ये पहली बार बैठक है कि जब प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी बने तो इतनी बड़ी बैठक जो है पंचकूला के पी डब्ल्यू डी रेस्ट house में जो है इस समय चल रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए और नजर बनाए रखिएगा और भी ताजा अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे समय समय पर।